ये जो अभी आप लोगों ने वीडियो देखा है इसको थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, पहले लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। So hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of twentieth of September 2022। तो गाइज आज है तारीख 20 September 2022 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के The Hindu complete newspaper को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आप लोग को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सिंगालीला नेशनल पार्क को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ में एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2018 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के जो कन्वेंशंस हैं उसमें से जो ये कन्वेंशन 138 है और कन्वेंशन 182 है, ये किस चीज़ से रिलेटेड है? Option A child labour, option B adaptation of agriculture practices to global climate change, या फिर option C regulation of food prices and food security, या फिर option D gender parity at the work place. तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले आर्टिकल की तरफ। तो ये जो थंबनेल में आप लोगों ने इमेजेस देखी हैं, स्टार्टिंग में जो वीडियो देखा है वो है ताइवान का। ताइवान के अंदर आपने पता होगा रिसेंटली एक अर्थक्वेक आया है, वो अर्थक्वेक काफ़ी ही डिजास्ट्रस माना गया, 7.2 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक देखने को मिला। बहुत सारी वीडियोस आपको सोशल मीडिया पर देखने को मिलेंगी और ज़्यादा खतरनाक हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा हैवी वो अर्थक्वेक था ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। तो आप देखोगे दुनिया भर के जो न्यूज़पेपर्स हैं वो यहाँ पर इस आर्टिकल को कवर भी कर रहे हैं। स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक यहाँ पर हिट करता है ताइवान के सदर्न ईस्ट रीजन को और इसकी वजह से लगभग 146 जो लोग हैं वो यहाँ पर इंजर्ड भी हुए हैं।
देन यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारे आर्टिकल में 6.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक बताया गया है, बहुत सारे आर्टिकल में 7.2 मैग्नीट्यूड का ये अर्थक्वेक मेंशन किया गया है। अर्थक्वेक इतना खतरनाक था कि कहीं पर ट्रेन हिल रही थी, जैसा आपने वीडियो में देखा, और कहीं पर जो ट्रेन है वो पटरी से गिर चुकी है, पटरी से उतर चुकी है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये सिचुएशन देखने को मिली है। और ये आप लोग देख ही पाओगे कि काफ़ी सारे आर्टिकल जो है रेगुलर बेसिस पर कवर हो रहे हैं। तो एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल था जो कि आपके साथ में वीडियो के माध्यम से शेयर किया गया है। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज The Hindu ने अपना पूरा पैटर्न चेंज कर दिया है, ठीक है ना। न्यूज़पेपर का पैटर्न पूरा चेंज हो चुका है। मतलब पैटर्न का चेंज होने का मतलब है जो आपका डिज़ाइन था पहले, उस डिज़ाइन को यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे कुछ नई नई पिक्चर्स यहाँ पर ऐड करी हैं, तो वो सब यहाँ पर इन्होंने फ्रंट पेज में ही उसके बारे में बताया। फिलहाल आर्टिकल पर आते हैं। इस वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी से रिलेट कर पाओगे। बात यहाँ पर की जा रही है डेथ पेनल्टी के बारे में। डेथ पेनल्टी को हम लोग हिंदी में मृत्युदंड के नाम से भी जानते हैं। डेथ पेनल्टी को हम लोग एक और नाम से भी जानते हैं जिसको बोला जाता है कैपिटल पनिशमेंट। अब ये डेथ पेनल्टी का टॉपिक ना पिछले कुछ समय से लगातार न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। नाउ यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट एक चीज़ को एक्सेप्ट करता है। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर यह बोलता है कि जो भी एक्यूज्ड पर्सन है, यानी जो भी दोषी व्यक्ति आपको देखने को मिलेगा, उसको भी मीनिंगफुल और रियल इफेक्टिव थोड़ा सा टाइम देना चाहिए, यानी कि उसकी जो गंभीरता कम करने वाली परिस्थितियाँ हैं, जिसको हम लोग मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस के नाम से जानते हैं, ठीक है ना, यानी कि इस सिचुएशन को, गंभीरता को और कैसे कम किया जा सकता है, तो उसके लिए जो दोषी व्यक्ति है उसको भी यहाँ पर एक बार सुन लेना होगा। तो इस चीज़ को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट सपोर्ट करता है, क्योंकि यहाँ पर जो पहले के काफ़ी सारे जजमेंट है ना, उन जजमेंट के अंदर जो दोषी है, जो एक्यूज्ड है, उसको यहाँ पे सफिशिएंट टाइम नहीं मिल पा रहा था। यानी कि एक तरीके से मान लो ये मृत्युदंड सुनाया गया, सुनाने के बाद में हाथों हाथ यहाँ पर वो दंड दे दिया गया, लेकिन उस व्यक्ति को यहाँ पर टाइम नहीं मिल रहा था बीच में। तो यहाँ पर मेंशन किया गया जो पुराने जजमेंट है वहाँ पर भी सफिशिएंट टाइम नहीं दिया जा रहा है एक्यूज पर्सन को, ताकि एक्यूज पर्सन अपने आप को प्रेजेंट कर सके। कोई भी यहाँ पर हो सकता है वो अपने आप का जो भी यहाँ पर गंभीरता को कम करने वाली परिस्थितियाँ हैं, मिटिगेटिंग सर्कमस्टांसेस हैं, वो यहाँ पर कोर्ट के सामने लेकर आ सके। तो उस चीज़ को लेकर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर टॉपिक को उठाया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर डिस्कस किया है कि देखो हम लोग को ज़रूरत है एक यूनिफॉर्म फ्रेमवर्क होना चाहिए ट्रायल जजेस के लिए, ताकि वो इस मिटिगेटिंग फैक्टर्स को डिटरमाइन करें, यानी कि जो भी एक्यूज पर्सन उसको समय मिले अपने आप को यहाँ पर बताने का, गंभीरता कम करने की यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं वो जो प्रेजेंट करेगा उस चीज़ को यहाँ पर जो ट्रायल जज है उसको डिटरमाइन करना होगा डेथ पेनल्टी के केसेस में। इस चीज़ को लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया जा रहा है। ये पूरा का पूरा मामला अभी जांच में है, अभी कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाया गया है, पूरा का पूरा मामला अभी स्क्रूटिनी के अंडर में है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है।
तो यहाँ पर मेंशन किया जाता है कि हमें कुछ ऐसे लॉज की आवश्यकता, ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस की आवश्यकता है हमारे ट्रायल जजेस के लिए कि वो जजेस पहले यहाँ पर उस पूरे मैटर को देख लें और यहाँ पे जो भी मिटिगेटिंग फैक्टर्स हैं, यानी कि अगर उस डेथ पेनल्टी के अंदर गंभीरता को कम किया जा सकता है तो उस चीज़ को यहाँ पर पहले ट्रायल जज देखे, देन उसके बाद यहाँ पर केस को आगे बढ़ाया जाए। क्लियर हो गई बात। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में देखने को मिलेंगी। तो ये तो हो गया हमारा करंट इशू। करना क्या होगा, इस पर्टिकुलर इशू को आपको बैकग्राउंड डेटा से रिलेट करना होगा, क्योंकि आपको पता होगा डेथ पेनल्टी के ऊपर कई सारे एडिटोरियल हम लोगों ने पढ़े हैं, कई सारे ओपिनियन हम लोगों ने पढ़े हैं। तो वहीं से मैंने कुछ पॉइंट्स पहले भी आपको प्रोवाइड करवा रखे थे, वो पॉइंट्स मैं आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूँ। देखो हमारे सिलेबस के अंदर ना जीएस पेपर नंबर टू में बहुत सारे टॉपिक्स नजर आएंगे, judiciary, government policies, interventions, issues arising out of design and implementation of policies, ये सारे टॉपिक UPSC ने खुद सिलेबस में ऐड कर रखे हैं। तो इन्हीं सारे टॉपिक्स से आप लोग इस पर्टिकुलर आर्टिकल को रिलेट कर पाओगे। अब हम लोग जब बात करते हैं डेथ पेनल्टी की, यानी कि कैपिटल पनिशमेंट की, जिसको हम लोग डेथ पेनल्टी के नाम से भी जानते हैं, ये आपको पता है कि कोई भी यहाँ पर क्रिमिनल ऑफेंस हुआ है, कोई भी यहाँ पर एक तरीके से क्रिमिनल है, तो उसको यहाँ पर ये मौत की सज़ा दी जाती है, मृत्युदंड दिया जाता है। लेकिन जो डेथ पेनल्टी है ना, ये एक बहत्तर से बहत्तर क्राइम के लिए दी जाती है, यानी कि जैसे मर्डर हो गया, रेप हो गया, ट्रेजन हो गया, ट्रेजन मतलब जो राजद्रोह हो गया, कुछ इस प्रकार के केसेस हो गए जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीमली सीवर कैटेगरी में है, तो उस केसेस के अंदर ये मृत्युदंड दिया जाता है। अब ये जो डेथ पेनल्टी है ना, बोला यह जाता है कि एक मोस्ट सूटेबल पनिशमेंट है फॉर द वर्स्ट क्राइम। अगर एक घिनौना क्राइम है, एक बदतर क्राइम है, रेप जैसा क्राइम है, तो उसके लिए डेथ पेनल्टी बिल्कुल सूटेबल पनिशमेंट है, डेथ पेनल्टी मिलनी ही चाहिए, ये चीज़ भी यहाँ पर मेंशन की जाती है। लेकिन आपको पता होना चाहिए डेथ पेनल्टी को लेकर हमेशा से ही एक डिबेट छिड़ा हुआ है। डिबेट क्या छिड़ा हुआ है, बहुत सारे लोग इसके फेवर में हैं कि हाँ डेथ पेनल्टी सही चीज़ है, इसको लागू किया जाए और यहाँ पर जो क्रिमिनल्स हैं उनको ये डेथ पेनल्टी दी जाए। लेकिन बहुत सारे लोग इसके अगेंस्ट में हैं। उनका कहना क्या है, उनका कहना है कि डेथ पेनल्टी जैसी चीज़ कहीं ना कहीं बहुत ख़राब है और इसके अंदर आप देखोगे पिछले कुछ टाइम पे तो एक बहुत बड़ा फेलियर भी देखने को मिला है। तो लोग यहाँ पर फेवर में भी हैं, अगेंस्ट में भी हैं, एक डिबेट है पूरा का पूरा ये। तो हम लोग इसको समझेंगे, फेवर में कौन कौन है, उनके क्या पॉइंट्स हैं, प्लस अगेंस्ट में कौन कौन है, उनके क्या पॉइंट्स हैं, वो सब हम लोग यहाँ पर समझने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे डेथ पेनल्टी के जो फेवर में आर्गूमेंट्स हैं उनके बारे में। सबसे पहली चीज़ फेवर में बोला यह जाता है कि देखो डेथ पेनल्टी ना एक रेट्रीब्यूशन है। अब रेट्रीब्यूशन का मतलब क्या है कि जो भी यहाँ पर क्राइम हुआ है, जिस भी क्रिमिनल ने क्राइम किया है और वो बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट क्राइम है, तो वो इस डेथ पेनल्टी को डिज़र्व करता है। तो ये चीज़ यहाँ पे बोली गई, अगर क्राइम किया है तो यहाँ पर उस चीज़ को वो डिज़र्व भी करता है, डेथ पेनल्टी को डिज़र्व भी करता है। तो ये आर्गूमेंट बोलता यह है कि भैया रियल जस्टिस की ज़रूरत है हम लोग को, अगर कोई गलत काम हो रहा है तो यहाँ पर एक रियल जस्टिस की ज़रूरत है, और रियल जस्टिस कैसे मिलेगा, वो मिलेगा यहाँ पर डेथ पेनल्टी से।
दूसरा यहाँ पर बोला गया डेटरेंस। ये जो कैपिटल पनिशमेंट है या फिर जो डेथ पेनल्टी है ना, ये कहीं ना कहीं आगे क्राइम को रोकने में मदद करेगा। प्लस यहाँ पर जो विक्टिम्स की फैमिली है, यानी कि देखो मान लो कोई भी क्राइम हुआ है तो उस क्राइम में किसी के अगेंस्ट क्राइम किया गया होगा, है ना, किसी का किसी का मर्डर कर दिया होगा। अब उस जिसका मर्डर हुआ है उसके जो फैमिली वाले हैं, जो विक्टिम्स हैं, विक्टिम की फैमिली जो आपको देखने को मिलती है, वो विक्टिम की जो फैमिली है वो यहाँ पर एक जस्टिस को डिमांड करती है और वो यहाँ पर यही चाहेगी कि देखो अगर मेरे फैमिली मेम्बर में से किसी का मर्डर हुआ है तो मुझे जस्टिस के तौर पर एक तरीके से जो भी क्रिमिनल है ना उसको यहाँ पर मृत्युदंड दिलवाना है, उसको डेथ पेनल्टी मिलनी चाहिए। तो इस प्रकार से विक्टिम की फैमिलीज़ को भी यहाँ पर एक तरीके से जस्टिस मिलता है, ऐसा यहाँ पर लोगों का कहना है जो कि यहाँ पे फेवर में है। देन उसके बाद में ये तो हम लोगों ने बात करी है फेवर की। अब देखो जो अगेंस्ट में है ना वो बहुत सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे। जो आर्गूमेंट है अगेंस्ट में डेथ पेनल्टी के वो काफ़ी सारे हैं। जैसे कि पहली चीज़ ये बोली जा रही है डिटरेंस इनइफेक्टिव, यानी आप ये सोच रहे हो कि डेथ पेनल्टी देकर जो क्राइम है उसको रोक लिया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर बताया गया, देखो यहाँ पर ना जो हमारे पास में अलग अलग लॉज हैं, आईपीसी के अंदर सेक्शन 376 ए आपको देखने को मिलेगा। तो 2013 से ही आप देखोगे ना जो डेथ है वो रेप के केसेस में दी जा रही है। कोई रेप का केसेस निकल कर आया है तो यहाँ पर वहाँ पर मृत्युदंड की सज़ा है। लेकिन ये बताओ 2013 से यहाँ पर डेथ को प्रेस्क्राइब किया गया रेप के केसेस में, लेकिन देखने वाली बात यह है रेप अभी भी कंटिन्यूसली यहाँ पर हो रहे हैं, रेप के केसेस यहाँ पर निकल कर आते जा रहे हैं, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया। तो कहीं ना कहीं ये जो डेथ पेनल्टी का कॉन्सेप्ट है ना वो यहाँ पर फेल हो जाता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो अगर सोच रहे हो कि डेथ पेनल्टी यहाँ पर क्राइम को रोक देगा, लेकिन ऐसा नहीं है, ये क्राइम और बढ़ते हुए चले गए, ऐसा यहाँ पर लोगों का कहना है जो कि इस डेथ पेनल्टी के अगेंस्ट में है। दूसरा यहाँ पर आर्गूमेंट रखा गया है लोगों का, वो है एग्जीक्यूशन ऑफ इनोसेंट। यहाँ पे देखो होता क्या है ना, हमारे जस्टिस सिस्टम के अंदर भी काफ़ी बार मिस्टेक्स और जो फ्लॉज हैं वो देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी बार गलतियाँ यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, और इसकी वजह से जो इनोसेंट पीपल हैं, जो मासूम लोग हैं ना, वो यहाँ पर एक तरीके से इसका शिकार बन सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। फिर तीसरा यहाँ पर पॉइंट रखा गया है, देखो अमनेस्टी इंटरनेशनल के अकॉर्डिंग बात करें, अमनेस्टी इंटरनेशनल जो कि एक इंटरनेशनल लेवल पर बॉडी है, क्या करती है, दुनिया भर में जो ह्यूमन राइट्स हैं, मानव के अधिकार हैं, उसको प्रोटेक्शन देने के बारे में चर्चा करती है। तो यहाँ पर इसका कहना यह है कि देखो जो ह्यूमन जस्टिस है उस पर यहाँ पर इतना विश्वास नहीं किया जा सकता, और इसी की वजह से अगर यहाँ पर जो इनोसेंट व्यक्ति है, जो भी मासूम व्यक्ति है, उसको भी यहाँ पर डेथ पेनल्टी मिल सकती है। तो यहाँ पर ये इस पॉइंट को भी रखता है। तो इसकी चक्कर में यहाँ पर अमनेस्टी इंटरनेशनल एक बात और बोलता है कि ज़्यादातर जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, बहुत सारे जो डेवलप्ड नेशंस आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ पर डेथ पेनल्टी को ऑलरेडी अबॉलिश कर दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है as a form of punishment. तो यहाँ पर इस चीज़ को एक तरीके से आप कह सकते हो कि नकार दिया गया या फिर इसके बिल्कुल अगेंस्ट में ये सारे पॉइंट्स आपको देखने को मिलेंगे।
अब हम लोग बात करते हैं डेथ पेनल्टी का जो स्टेटस है इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में वो कहाँ पर स्टैंड करता है, भारत के अंदर डेथ पेनल्टी की क्या सिचुएशन है। देखो जो सीआरपीसी है दैट इज़ क्रिमिनल प्रोसीजर, जो कोड आपको देखने को मिलेगा ना, इससे पहले की अगर हम लोग बात करें या फिर आप कह सकते हो एक criminal procedure amendment act CrPC of 1955, यानी एक अमेंडमेंट हुआ था सीआरपीसी के अंदर में 1955 के अंदर। इससे पहले की अगर हम लोग बात करें 1955 से पहले की बात करें, जो डेथ पेनल्टी है ना वो एक रूल हुआ करता था और लाइफ इम्प्रिजनमेंट एक एक्सेप्शन हुआ करता था, है ना। लेकिन आप देखोगे धीरे धीरे सिचुएशन बदल जाती है। 1955 से पहले डेथ पेनल्टी के ऊपर पूरी तरह से फोकस दिया जाता था, डेथ पेनल्टी यहाँ पर दी जाती थी। जो कोर्ट्स है ना, कोर्ट्स आराम से डेथ पेनल्टी दे सकते थे। कोई भी अगर कैपिटल ऑफेंस हुआ है, इस प्रकार से कोई भी यहाँ पे अपराध हुआ है जहाँ पर मृत्युदंड देना है, तो कोर्ट्स आराम से दे सकते थे, उनको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं थी 1955 से पहले। लेकिन 1955 के अंदर जो संशोधन होता है सीआरपीसी के अंदर, जो अमेंडमेंट होता है ना, उसके बाद से कोर्ट के पास में यहाँ पर एक लिबर्टी मिलती है, एक छूट मिलती है कि वो या तो डेथ पेनल्टी दे सकते हैं या फिर यहाँ पर एक लाइफ इम्प्रिजनमेंट यानी कि उम्र कैद की सज़ा दे सकते हैं। और आप देखोगे सीआरपीसी का जो एक तरीके से section 354 clause 3 of the CrPC 1973 को अगर हम लोग देखें, जो कोर्ट्स हुआ करते थे वहाँ पर उनको रिक्वायरमेंट थी कि वो उनको एक रीज़न देना होगा, पूरा ठोस रीज़न लिखना होगा कि यहाँ पर क्यों एक डेथ पेनल्टी दी जा रही है, मतलब मैक्सिमम पेनल्टी के लिए, मैक्सिमम सज़ा के लिए उनको यहाँ पर एक रीज़न लिखना होता था, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। अब जो सिचुएशन है धीरे धीरे बदल चुकी है। अब आज के टाइम पर जो लाइफ सेंटेंस है वो रूल बन चुका है और डेथ पेनल्टी एक एक्सेप्शन बन चुका है कैपिटल ऑफेंस में। यानी कि एक समय ऐसा था जहाँ पर डेथ पेनल्टी आराम से दी जा रही थी, आज के टाइम पर डेथ पेनल्टी के अगेंस्ट में काफ़ी सारे लोग खड़े हैं, इंटरनेशनल बॉडीज़ खड़ी हैं, तो डेथ पेनल्टी देना आज के टाइम पर इतना आसान आपको देखने को मिलेगा नहीं। अगर हम लोग बात करें तो जैसे कि यहाँ पर बोला जाता है यूनाइटेड नेशन, ये भी यहाँ पर डेथ पेनल्टी के अगेंस्ट में है, लेकिन इंडिया ने डेथ पेनल्टी को हमेशा से ही यहाँ पर आप कह सकते हो बचा के रखा है। हम लोग डेथ पेनल्टी का यूज़ करते हैं। इंडिया के अंदर अभी भी आपको ये लॉ देखने को मिलेगा डेथ पेनल्टी का। जब आप लोग देखोगे तो इंडिया का क्या कहना है इसके रिस्पॉन्स में मैं आपको समझाता हूँ कि अगर मान लो कोई भी यहाँ पर क्रिमिनल है और वो क्रिमिनल खतरनाक क्राइम करता है, ठीक है ना, ब्रूटल क्राइम करता है, ब्रूटल मर्डर करता है, निर्दयी तरीके से मर्डर करता है, और अगर उसको यहाँ पर थोड़ा सा ही सज़ा दे के छोड़ दिया जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तरीके से जस्टिस नहीं होगा, है ना, ये जस्टिस यहाँ पर नहीं होगा, ऐसा यहाँ पर बोलता है इंडिया। और इसके रिस्पॉन्स में आप देखोगे ना, भारत से ये भी बोला गया था कि हम लोग यहाँ पर अपने यहाँ से जो डेथ पेनल्टी उसको स्क्रैप कर दें, अपने यहाँ से डेथ पेनल्टी को ख़त्म कर दें। लेकिन यहाँ पर इस पूरे प्रपोजल को जो लॉ कमीशन है ना, उसने रिजेक्ट कर दिया था। लॉ कमीशन ने अपनी थर्टी फिफ्थ रिपोर्ट 1967 में इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया कि हम लोग डेथ पेनल्टी को नहीं हटा सकते, death penalty as it is रहने वाला है। और इंडिया के अंदर अगर हम लोग ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग यहाँ पर 720 एग्जीक्यूशंस हो चुके हैं, 720 यहाँ पर डेथ पेनल्टी दे चुका है इंडिया, ठीक है ना। जब से देश आज़ाद हुआ है 1947 में है देश आज़ाद हुआ था, उसके बाद से आप लोग देखोगे तो 720 यहाँ पर डेथ पेनल्टी के केसेस हम लोग यहाँ पर दे चुके हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है ना। देश की आज़ादी के बाद में 720 एग्जीक्यूशंस यहाँ पर हो चुके हैं और मेजोरिटी ऑफ केसेस के अंदर जो ये डेथ पेनल्टी है उसको यहाँ पर लाइफ इम्प्रिजनमेंट के अंदर बदल दिया गया और और कुछ केसेस के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो हायर कोर्ट्स के थ्रू कुछ केसेस को कुछ केसेस के अंदर में यहाँ पर माफ़ भी कर दिया गया है, एक्विटल भी कर दिया गया है, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है ना। निर्दोष भी यहाँ पर घोषित कर दिया गया है। तो कुछ केसेस ऐसे भी यहाँ पर देखने को मिले हैं। तो ये बात हो गई डेथ पेनल्टी को लेकर। I hope आपको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं, एग्जैक्टली डेथ पेनल्टी क्या है, सिचुएशन पहले क्या थी, अब क्या है, और यहाँ पे लोग फेवर में अगेंस्ट में किस प्रकार से बटे हुए हैं वो भी आपको समझ में आया। अब आपकी बारी है, आप लोगों को अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ लिखने हैं कि डेथ पेनल्टी के फेवर में या अगेंस्ट में हो, ठीक है ना। एक प्रॉपर पॉइंट ऑफ व्यूज़ लिखना है, वैलिड रीज़न के साथ में, ठोस रीज़न के साथ में, जिसका भी पॉइंट ऑफ व्यू बहुत अच्छा होगा उसका कमेंट में पिन कर दूंगा, ठीक है ना। ये बात क्लियर हो गई। और यहाँ पे आर्टिकल क्या है, आर्टिकल के अंदर हमने पढ़ ही लिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने मौत की सज़ा सुनाने के लिए एक गाइडलाइन बनाने के मामले को एक तरीके से जजों की बेंच के पास में सौंप दिया है कि भैया अब मौत की सज़ा इस प्रकार से दी जाएगी, यहाँ पे आपको पहले देखना होगा, और वो मैटर मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही एग्जैक्टली बता दिया है। आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वाले आर्टिकल को आप लोग GS paper number two international relation से रिलेट कर पाओगे। बात की जा रही है इंडिया और इजिप्ट के रिलेशन के बारे में। तो जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, ये अभी दो दिन के विजिट पर हैं इजिप्ट में। तो इजिप्ट के विजिट पर गए और वहाँ पर इन्होंने फोकस किया कि इजिप्ट के साथ में हम लोग किस प्रकार से जो डिफेंस कोऑपरेशन है उसको और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं, और इस चीज़ के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन हुआ भी। तो इंडिया और इजिप्ट दोनों ने मिलकर यहाँ पे अग्री कर लिया है कि हम लोग आगे अपने मिलिट्री कोऑपरेशन को और ज़्यादा बढ़ाएंगे, फोकस करेंगे कि इंडिया इजिप्ट साथ में जॉइंट ट्रेनिंग करेगा, डिफेंस के मामले में साथ में मिलकर प्रोडक्शन करेगा, जो इक्विपमेंट्स है उसको मेंटेन करेगा। ये बात यहाँ पे रखी जा रही है। ये सारी बातें कब हुई हैं? मंडे में हुई हैं, यानी कि कल के दिन कायरो में, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर गए थे दो दिन की विजिट पर। अब क्या हुआ, यहाँ पे जोर दिया गया है कि किस प्रकार से साथ में मिलकर जो डिफेंस प्रोडक्शन उसको इंक्रीज़ किया जाए, साथ मिलकर प्रोडक्शन करें। साथ ही साथ में इजिप्ट ने भी यहाँ पर फोकस किया है और दोनों ने मिलकर एक टॉपिक के ऊपर फोकस ये भी किया कि जो टेररिज्म है उसके अगेंस्ट में कैसे लड़ा जा सकता है, यानी कि आतंकवाद के अगेंस्ट में हम लोग को लड़ना है। यहाँ पर ना इजिप्ट ने एक चीज़ मेंशन भी की है। देखो, इजिप्ट ने अपने यहाँ पर टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए हैं, जिसको यहाँ पे हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने अप्रिशिएट किया है, उनकी प्रशंसा भी की है इस चीज़ को लेकर। बस यहाँ पर क्या होता है कि जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं, जो कि आपको पिक्चर में दिख रहे होंगे, तो इन्होंने यहाँ पर जोर दिया है कि हमें ज़रूरत है कि इंडिया और इजिप्ट दोनों साथ में मिलकर अपने एक्सपर्टीज़ को एक्सचेंज करें, जो भी यहाँ पर जिस भी मामले में दोनों एक्सपर्ट हैं उस चीज़ को एक्सचेंज किया जाए, जो प्रैक्टिसेस हैं उनको यहाँ पर शेयर करें, ताकि जो टेररिज्म है उसको यहाँ पर कम किया जा सके, टेररिज्म का थ्रेट यहाँ पर ख़त्म किया जा सके। तो टेररिज्म के मामले में भी यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर बातचीत करी है। फिर तीसरा पॉइंट यहाँ पर उठाया है इन्होंने डिफेंस कोऑपरेशन का। इनफैक्ट यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ ने बिल्कुल तैयार हो चुकी है कि हम लोग एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करेंगे और वो बेसिकली जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होगा वो डिफेंस कोऑपरेशन को लेकर होगा। और जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनका यहाँ पर कहना यह है कि देखो इजिप्ट जो है ना ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर है भारत का पूरे अफ्रीका में, और इस कंट्री के साथ में हमारे जो बायलैटरल ट्रेड है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, पहले से हम लोग काफ़ी ज़्यादा व्यापार कर रहे हैं, ये बात भी यहाँ पर रखी जाती है। प्लस यहाँ पर इजिप्ट ने अपना बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट, दिलचस्पी दिखाई है भारत से मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स को अर्जित करने के लिए, इसको परचेज़ करने के लिए, ये भी यहाँ पर बात रखी जा रही है, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में देखने को मिल जाती हैं। करना क्या है, देखो यार एक भूल ये हो गई है मुझसे कि मैं इजिप्ट का मैप लाना भूल गया हूँ, तो आप लोग यहाँ पर ज़रूर से इजिप्ट को मैप में देख लेना और उसको भी मैप में देखने के बाद में नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से इसके बारे में टाइप करना। चलो अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इंडिया और इजिप्ट के रिलेशंस के बारे में। ये तो आपने करंट इशू पढ़ा, अब बैकग्राउंड इशू को पढ़ते हैं, यानी कि जो कि आपके स्टैंडर्ड बुक्स के अंदर है, कोई भी इंटरनेशनल बुक उठाते हो इंटरनेशनल रिलेशन की, तो आपको यहाँ पर इंडिया इजिप्ट का जो रिलेशन वो इस प्रकार से देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन यहाँ पर बन जाते हैं, काफ़ी सारे चांसेस है क्वेश्चन बनने के। आ जाओ अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें दोनों कंट्रीज़ का जो रिलेशन है वो एंशिएंट टाइम से ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है ना। प्राचीन काल से ही आप देखोगे ना तो इंडिया के जो रिलेशन है इजिप्ट के साथ में वो व्यापार से शुरुआत होती है, व्यापार से यहाँ पर दोनों के कंट्रीज़ के रिलेशन स्टार्ट होते हैं। अब जवाहरलाल नेहरू जी की लीडरशिप के अंडर में आप देखोगे तो रिलेशंस जो हैं और ज़्यादा मजबूत होना जो है शुरू हो जाते हैं। 1955 की अगर हम लोग बात करें तो इजिप्ट जो है ना ये गमाल अब्दुल नासिर के अंडर में आया करता था और इंडिया को लीड कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू जी। अब यहाँ पर ये दोनों ही नॉन अलाइन मूवमेंट के फाउंडर भी थे, ठीक है। तो इजिप्ट के इधर से लीडर, इधर से यहाँ पर इंडिया के लीडर, दोनों ही नॉन अलाइन मूवमेंट के फाउंडर थे, आपको ध्यान रखना है। नॉन अलाइन मूवमेंट एक मतलब चलाया गया था, आपको पता होगा कोल्ड वॉर के समय पर कि हम लोग यहाँ पर ना ही अमेरिका को ज्वाइन करेंगे ना ही रशिया को ज्वाइन करेंगे। तो उस नॉन अलाइन मूवमेंट के फाउंडर यहाँ पर ये दोनों ही लोग देखने को मिले और ये 1955 के अंदर हुआ था। लेकिन 1956 की वॉर के समय पर आप देखोगे तो 1956 में जो युद्ध हुआ था ना, उसमें जवाहरलाल नेहरू जी इजिप्ट को पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे थे ताकि यहाँ पर जो इजिप्ट है उसको ब्रिटिश कॉमनवेल्थ से बाहर निकाला जा सके, ठीक है ना।
अब उसके बाद यहाँ पर बात की जाती है दोनों कंट्रीज़ के फ्रेंडशिप रिलेशंस के बारे में, बायलेटरल रिलेशंस के बारे में, किस प्रकार से दोनों कंट्रीज़ व्यापार वगैरह कर रही हैं, कहाँ पर स्टैंड करती हैं व्यापार के मामले में, वो सारी बातें रखी जाती हैं। तो दोनों ही नेशन ना 1950s के समय से ही बहुत ज़्यादा क्लोज आ चुके हैं। इनफैक्ट 1955 में दोनों ने एक हिस्टोरिक फ्रेंडशिप ट्रीटी को भी कर लिया था। अब होता यहाँ पर यह है कि पिछले कुछ सालों में ही अगर आप लोग देखोगे तो रिलेशंस हमारे हमेशा से ही इजिप्ट के साथ में काफ़ी अच्छे रहे हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, क्योंकि हम लोग बहुत सारी मीटिंग्स करते रहते हैं, हाई लेवल की मीटिंग्स, और दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो कॉन्टैक्ट्स है वो लगातार बना रहता है। इसकी वजह से भी यहाँ पर दोनों रिलेशंस एक तरीके से अच्छे से चल रहे हैं। अब बात आती है ट्रेड और कॉमर्स की, यानी कि व्यापार की जब बात आती है तो इजिप्ट ना इंडिया का हमेशा से ही एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर, क्योंकि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आपको इजिप्ट देखने को मिलेगा। तो इजिप्ट इस प्रकार से यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पार्टनर माना जाता है पूरे अफ्रीका में। इंडिया इजिप्ट के बीच में आपको बायलेटरल ट्रेड अग्रीमेंट देखने को मिलेगा जो कि मार्च 1978 से ही वर्क कर रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे जो बायलेटरल ट्रेड एग्रीमेंट है, इसी के माध्यम से दोनों कंट्रीज़ आपस में एक दूसरे को बहुत सारा सामान एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट भी करती हैं। सबसे पहली चीज़ जब आप लोग देखोगे जो इजिप्टियन एक्सपोर्ट है टू इंडिया, यानी कि भारत इजिप्ट से क्या क्या लेता है, तो आप देखोगे यहाँ पर आता है रॉ कॉटन, उसके बाद में यहाँ पर रॉ एंड मैन्युफैक्चर्ड फर्टिलाइज़र हो गया, ऑयल एंड ऑयल प्रोडक्ट्स हो गए, organic and non organic chemicals हो गया, लेदर हो गया, आयरन प्रोडक्ट्स हो गए। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इजिप्ट हम लोगों को एक्सपोर्ट करता है, या आप कह सकते हो हम लोग इजिप्ट से इंपोर्ट करते हैं। क्लियर हो गया। अब हम लोग बात करें मेजर इंपोर्ट्स इनटू इजिप्ट, यानी इंडिया क्या क्या देता है इजिप्ट को, इजिप्ट हम लोगों से क्या क्या परचेज करता है। तो यहाँ पे कॉटन यार्न, सीसेम हो गया, कॉफ़ी, हर्ब्स, टोबैको, लेंटिल्स आपको ये देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ में बहुत सारे मिनरल फ्यूल भी नज़र आते हैं, व्हीकल पार्ट्स हो गए, शिप हो गया, बोट हो गया, फ्लोटिंग स्ट्रक्चर हो गया, उसके बाद में फ्रोज़न मीट हो गया, इलेक्ट्रिकल और मशीनरी हो गए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर इजिप्ट को प्रोवाइड करवाते हैं। क्लियर हो गया। तो इजिप्ट के हर एक फील्ड में कहीं ना कहीं इंडिया का कुछ ना कुछ प्रेजेंस वहाँ पर देखने को मिलता है, ऐसा बोला गया। तो ये तो हो गई व्यापार की बात। दूसरा point technical and scientific cooperation के मामले में देखें तो इसमें भी दोनों अच्छे से काम कर रहे हैं। टेक्निकल कोऑपरेशन और असिस्टेंस के जब आप लोग देखोगे ना तो ये भी यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ के बायलेटरल रिलेशनशिप को मजबूत करता है। जो इजिप्टियन कैंडिडेट हैं, इजिप्ट के जो लोग हैं, वो इंडिया को विजिट कर सकते हैं under the Indian technical and economic cooperation programme. ये जो आईटीसी हम लोगों ने प्रोग्राम स्टार्ट किया है ना, इसके अंडर में इजिप्ट के जो कैंडिडेट्स हैं वो इंडिया को विजिट कर सकते हैं। और साइंटिफिक कोऑपरेशन के मामले में जो आईसीएआर है, जो कि बेसिकली यहाँ पर एग्रीकल्चर रिसर्च को लेकर काम करता है, एग्रीकल्चर को लेकर काम करता है, तो आप देखोगे एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर बनाया गया है of the Ministry of Agriculture and Land of Egypt. तो इजिप्ट के पास में ये एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर देखने को मिलेगा। इसने भी क्या कर रखा है, यहाँ पर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन कर रखा है। और बेसिकली आप देखोगे इंडिया का एग्रीकल्चर सेंटर, हमारा भी एक तरीके से एग्रीकल्चर रिसर्च वाला जो ग्रुप है, जो बॉडी है, और साथ ही साथ में इजिप्ट की जो ये बॉडी है, ये दोनों मिलकर एक तरीके से मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन कर चुके हैं। दोनों मिलकर यहाँ पर कोऑपरेट करते हैं एग्रीकल्चर रिसर्च के मामले में 1998 से। तभी यहाँ पर ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन भी किया था। तो एग्रीकल्चर रिसर्च के मामले में भी काम करते हैं। बाकी कल्चरल लिंक्स को देखोगे, सांस्कृतिक जो इनका लिंक है वो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। जैसे कि Maulana Azad centre for Indian culture, इसको यहाँ पर बना रखा है कैरो के अंदर में 1992 में इसको बनाया गया था। उसके बाद में आप देखोगे तो इंडिया का बहुत सारा कल्चर आपको इजिप्ट में देखने को मिलेगा, बहुत सारे सेंटर्स आपको इजिप्ट में देखने को मिलेंगे, कल्चरल सेंटर, ठीक है ना। और वो सब बनाए गए जहाँ पर जिसकी मदद से जो उर्दू है, हिंदी है, योगा क्लासेस हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर प्रमोट की जाती हैं इजिप्ट के अंदर में। तो ये बात यहाँ पे बोली गई है। तो बहुत सारा हमारा जो कल्चर है वो भी आपको इजिप्ट के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी डिफेंस पार्टनरशिप के बारे में बात करें तो डिफेंस पार्टनरशिप में बोला जाता है दोनों कंट्रीज़ के बीच में बहुत सारी विजिट हम लोग देखते हैं। और जो एयरफोर्स एक्सरसाइज है यहाँ पर ये भी हुई थी रिसेंटली, और इजिप्टियन एयरफोर्स के जो चीफ हैं वो भी इंडिया में आए थे रिसेंट मंथ्स में, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो ये पूरे के पूरे आपको डेटा देखने को मिलेगा इंडिया और इजिप्ट के रिलेशंस को लेकर, इसको अपने पास में स्टोर करके ज़रूर से रख लेना। नाउ आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना कि वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है फाइव के प्लस लाइक का, जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हो, जो कि अचीव करवाते भी हो। साथ ही साथ में आप लोग मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, ये आपको प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। नाउ आगे बढ़ें, इससे पहले एक और छोटी सी बात मैं आप लोग को यहाँ पर बताना चाहूँगा। वो बात यह है कि जो भी आप लोगों ने नीचे पॉइंट्स देखे थे सारे लिखे हुए, वो सारे पॉइंट्स आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं और उसके लिए आपको पीडीएफ डाउनलोड करना होगा मेरे टेलीग्राम चैनल से। Deepak Yadav Education UPSC type करोगे तो आपको वो टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। 1,12,000 के आसपास लोग जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ में जब आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करोगे ना, तो उसके साथ एक ऐप को भी डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबेट, ठीक है ना। इस ऐप को डाउनलोड कर लेना। जब आप लोग इस पर्टिकुलर पीडीएफ को इस ऐप से ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से ये कुछ साइन नज़र आएंगे, जो सिंबल नज़र आएंगे येलो कलर के। जैसे आप इस पर टैप करोगे ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर शो होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके माध्यम से ही सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है, नहीं तो फिर काफ़ी परेशानी होगी, आपको पता नहीं होगा तो ये ओपन नहीं हो पाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ओपन हो जाएगा पीडीएफ के अंदर में, आप लोग इसको ज़रूर से करके देखना। चलो आगे आते हैं। नौ आज आर्टिकल्स ऑलरेडी कम है, अब फिलहाल हम लोग अपने Editorial Discussion पर आएंगे। आज एडिटोरियल का पैटर्न भी पूरी तरह से चेंज कर दिया है। दो एडिटोरियल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, खास इंपॉर्टेंट हैं।
उसके बाद में यहाँ पर एक एडिटोरियल हम लोग दूसरे न्यूज़पेपर से भी डिस्कस करेंगे जो कि काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। साथ ही साथ में विंडफॉल टैक्स वाला आर्टिकल जो आपका रह गया था वो भी मैं आप लोगों का अभी कवर करवाऊंगा। इन एडिटोरियल्स को समाप्त करके विंडफॉल टैक्स को लेकर एक आर्टिकल है, वहीं पर मैं आप लोग को समझा दूंगा आखिरकार विंडफॉल टैक्स क्या है, इसका मतलब क्या होता है। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि लगातार न्यूज़ में बनी हुई है। लेकिन आपको पता होगा Editorial Discussion से पहले हमेशा की तरह हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन बोलता है describe the challenges India faces to become a developed country by 2047 and also give a road map to overcome such challenges. यहाँ पर आपको एक अल्टीमेट थिंकिंग की ज़रूरत है और जो रेगुलर बेसिस पर न्यूज़ में है ना, उन्हीं चीज़ को यहाँ पर आप लोग लिख कर अपने आंसर को सपोर्ट कर सकते हो। यानी कि बताना यह है कि इंडिया क्या क्या चैलेंजेस फेस कर रहा है और करेगा एक डेवलप्ड कंट्री बनने तक, यानी कि एक हम लोग विकसित देश बनेंगे 2047 तक, 2047 तक। तो डेवलप्ड कंट्री बनने तक इंडिया क्या क्या चैलेंजेस देखने वाला है, इंडिया क्या क्या चैलेंजेस फेस करेगा और इंडिया क्या क्या चैलेंजेस आज के टाइम पर फेस कर रहा है। और साथ ही साथ में आपको बताना है कि किस प्रकार से हम लोग उन सारे चैलेंजेस को ठीक कर सकते हैं, कैसे ओवरकम कर सकते हैं, यानी प्रॉब्लम और प्रॉब्लम का सोल्यूशन, ये दोनों ही चीज़ें आपको यहाँ पर इस आर्टिकल में बतानी है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing full form लिखना, आपको वो ग्रुप मिल जाएगा। लगभग इकतीस हज़ार के आसपास लोग जुड़े हुए हैं वहाँ पर, डेली बेसिस पर आंसर्स लिख रहे हैं। आप भी अपने आंसर्स को लिखना और एक काम ज़रूर से करना, आंसर लिखने के बाद में एटलीस्ट सभी लोग एक काम ये किया करो कि दो दो आंसर्स को आप लोग रिव्यू कर लो। एटलीस्ट टू आंसर्स सभी लोग अगर रिव्यू कर लेंगे तो सभी लोगों के आंसर्स रिव्यू भी हो जाएंगे और आपको फ़ायदा ही मिलेगा। कैसे मिलेगा? जो व्यक्ति यहाँ पर इन आंसर्स को रिव्यू कर रहा है उसके पास में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कलेक्ट हो जाएंगे और साथ ही साथ में जिसका आंसर रिव्यू कर रहा है अगर उसके आंसर में कोई मिस्टेक है तो फिर उस मिस्टेक को भी यहाँ पर कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है वो यहाँ पर व्यक्ति बता देगा। तो इससे यहाँ पर एक कोऑपरेटिव वे में पूरा का पूरा ग्रुप चल रहा है, तो आप लोग भी ज़रूर से इसके ऊपर फोकस करना और अपने आंसर्स को लिखना। चलो फिर आते हैं उसके बाद हम लोग अपने एडिटोरियल पर। ये देखो अच्छा आर्टिकल है काफ़ी ज़्यादा। ये आर्टिकल आपको प्रीलिम्स, मेंस और साथ ही साथ इंटरव्यू के अंदर भी हेल्प करेगा, क्योंकि यहाँ पर इस पर्टिकुलर एडिटोरियल को क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में यहाँ पर पूरी तरह से लिखा गया है। इस एडिटोरियल को लिखने वाली यहाँ पर आपको ये महिला दिख रही होंगी, प्रदन्या गिरातकर। तो ये बेसिकली यहाँ पर इसी फील्ड में परफेक्ट हैं, तो इनके पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी मैटर करते हैं। देखो बात ये की जा रही है, अभी रिसेंटली नामीबिया से चीता को मंगाया गया। तो चीता जब नामीबिया से आए हैं तो यहाँ पर उसके हिस्ट्री के बारे में बताया गया है, प्लस चीता सर्वाइव कर पाएगा नहीं करवा पाएगा कर पाएगा, चीता के लिए क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है, क्या क्या प्रॉब्लम फेस कर सकता है, वो सारी बातें बताई गई हैं। तो आपको एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन से पॉइंट्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो पता है ये जो लेडी हैं जिन्होंने ये इस आर्टिकल को लिखा है, इनको चीता लेडी के नाम से जाना जाता है।
और यहाँ पर ये कंट्री की, हमारे देश की पहली चीता कंजर्वेशन कंजर्वेशन स्पेशलिस्ट हैं जो कि चीता को प्रोटेक्शन देती हैं। इन्होंने यहाँ पर ट्रेनिंग ली है डॉक्टर लॉरे मार्कर के साथ में, उनके साथ में ट्रेन किया था। इनफैक्ट नामीबिया में काफ़ी लंबे समय तक रही हैं, है ना। नामीबिया में यहाँ पर एक तरीके से जो चीता है उसके ऊपर काफ़ी रिसर्च करी है, स्टडी करी है, तो इनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा मैटर करेंगे आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो यहाँ पर जो चीता है ना, इसको अभी कुनो नेशनल पार्क के अंदर लेकर आया गया है, तो उसी को लेकर यहाँ पर चर्चा की जा रही है। पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर ये उठाती हैं वो यह है, how were you introduce a cheetah into a conservation, यानी कि जो चीता है ना, इसको लेकर जो प्रोटेक्शन की बात है वो कहाँ पर मैटर करती है। देखो सबसे पहली बात, इन्होंने अपने बारे में मेंशन किया हुआ है कि मैंने डॉक्टरल रिसर्च किया है टाइगर कंजर्वेशन को लेकर, स्पेसिफिकली टाइगर कंजर्वेशन को लेकर बातचीत करी है, उसके ऊपर पढ़ाई करी है। मुंबई यूनिवर्सिटी के अंदर यहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ सब्जेक्ट है उसको यहाँ पर पढ़ाया है। और चीता जब से ख़त्म हो चुका है, 1952 में चीता एक्सटिंक्ट हो गया था, है ना, उन्नीस सौ बावन के अंदर में, तब से यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर वो रिसर्च कर रही हैं। मतलब रिसर्च जब से ये चीता ख़त्म हुआ है ना, तब से यहाँ पर इनका कहना यह है कि ये चाहती थी कि हाँ चीता वापस से इंडिया में आना चाहिए। 2011 में इनको सेलेक्ट किया गया as a cheetah conservation training के तौर पर। तो ये नामीबिया जाती हैं ट्रेनिंग करने के लिए और वहाँ पर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट लोगों के साथ में एक चीता कंजर्वेशनिस्ट होती हैं डॉक्टर लॉरी मार्कर, उनके साथ में यहाँ पर ये प्रॉपर ट्रेनिंग वगैरह भी करती हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। अब इन्होंने पहले यहाँ पर बोला गया, इन्होंने अपनी ट्रेनिंग के बारे में बताया कि हाँ मेरी ट्रेनिंग काफ़ी अच्छी थी, मैंने चीता के बारे में बहुत कुछ समझा, स्टडी करी, डीएनए सैम्पलिंग हो गया, उसके बाद में यहाँ पर वैक्सीनेशन हो गया, चीता की केयरिंग कैसे की जाती है, मॉनिटरिंग हो गया, इन सब चीज़ों की मैंने स्टडी वगैरह करी है। और स्टडी करने के बाद में जो लोकल किड्स हैं वहाँ पर उनको इस चीज़ के बारे में पढ़ाया है, वो सारी बातें यहाँ पर ये मेंशन करती हैं। अब आता है मेन पॉइंट। मेन पॉइंट यह है, पूछा इनसे जाता है क्या चीता भारत में सर्वाइव कर पाएगा? चीता आ तो गया है, देखो दिक्कत यहाँ पर यही है, चिंता बनी हुई है सभी लोगों के अंदर, वो यही है कि अफ्रीका से एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में चीता को लेकर आया गया, तो क्या इंडिया में ये चीता सर्वाइव कर पाएगा, जीवित रह पाएगा? तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि देखो इस चीता को नामीबिया से लेकर आया गया जो कि एक अफ्रीकन कंट्री है, और लाया कहाँ पे गया है, कुनो नेशनल पार्क के अंदर। कुनो नेशनल पार्क कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। ये बोलती हैं कि कुनो नेशनल पार्क बिल्कुल वही सेम जगह है जहाँ पर एक टाइम पर चीता रहा करता था, चीता एग्जिस्ट किया करता था। तो ये जो एरिया है ना, यहाँ पे बहुत सारी घास देखने को मिलती है, ग्रासलैंड देखने को मिलता है, जो कि इस स्पीशी के लिए अप्रोप्रिएट है। ध्यान रखना, चीता को जो रहने वाला एरिया जो पसंद आता है वो है घास वाला एरिया। तो ग्रासलैंड वाले एरिया में ये रहना बहुत ज़्यादा पसंद करता है। इनफैक्ट वही सूटेबल हैबिटेट है इन चीता के लिए, और वो कुनो नेशनल पार्क के अंदर देखने को मिलेगा। और सरकार बिलीव भी करती है कि हाँ वहाँ पर जो एरिया है बेसिकली वहाँ पर चीता सूटेबल रहने वाला है। चूते चीता को यहाँ पर जो इसका एक तरीके से हेल्दी बायोडाइवर्सिटी है वो बेसिकली यहाँ पर प्रमोट करता हुआ नजर आएगा। तो ये जो प्रोजेक्ट चीता है ना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, प्लस यहाँ पर ज़रूरत है एक कम्युनिटी सपोर्ट की, क्योंकि यहाँ पर लास्ट में ये यही चीज़ मेंशन करती है क्योंकि चीता इंडिया में एक्सटिंक्ट हो चुका है, विलुप्त हो चुका है, तो एक पर्टिकुलर कॉन्टिनेंट से लेकर दूसरे कॉन्टिनेंट में आना ये अपने आप में थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इंडिया में सर्वाइव नहीं करेगा। इंडिया में चीता बिल्कुल सर्वाइव कर सकता है, ऐसा यहाँ पर इनके थ्रू ये पॉइंट मेंशन किया गया। फिर यहाँ पर दूसरा पॉइंट उठाती हैं, is it sensible to reintroduce cheetah when we have so many tigers and leopards. तो एक क्वेश्चन ये आता है, आपसे डायरेक्टली पूछा भी जा सकता है इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से भी, कि आपको क्या लगता है कि हमारे पास में पहले से बहुत सारे टाइगर्स हैं, लेपर्ड्स हैं, तो चीता की क्यों ज़रूरत थी? क्या चीता को वापस से री इंट्रोड्यूस करना सेंसिबल है, सही है? तो यहाँ पर ये बोलती हैं कि बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। चीता बिल्कुल अलग है टाइगर लेपर्ड से, टाइगर लेपर्ड अलग हो गया, चीता बिल्कुल अलग हो गया। टाइगर लेपर्ड सूखे एरिया में पसंद करते हैं रहना, जो ड्राई डेसिडियस एरिया होते हैं, लेकिन जो चीता है वो बेसिकली ग्रासलैंड के अंदर, यानी जो घास वाले एरिया है वहाँ पे रहना पसंद करता है। दोनों के बीच में काफ़ी सारे डिफरेंसेस हैं। तो ये बात यहाँ पर इनके थ्रू रखी गई। वो बात अलग है कि हाँ ये चीता अफ्रीकन चीता है, तो अफ्रीकन चीता और इंडियन चीता के बीच में जेनेटिक डिफरेंस आपको थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत जेनेटिकल चेंज आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन इंडिया के अंदर वो चीता ख़त्म हो गया है ना, तो बेसिकली यहाँ पर इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया। अब एक और पॉइंट उठाया गया, exactly how are they being reintroduce at Kuno, किस प्रकार से यहाँ पर चीता को अभी कुनो नेशनल पार्क के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया। देखो प्लान यहाँ पर यह है, स्टार्टिंग में ना साइंटिस्ट के थ्रू यहाँ पर ये सारी चीज़ें रखी गई और चीता को यहाँ पर अभी इस कुनो नेशनल पार्क के अंदर रिलीज़ कर दिया गया था। हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू अपने बर्थडे पर इन्होंने चीता रिलीज़ कर दिया। साथ ही साथ में यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ और मेंशन करी है, वो ये है कि अभी चीता को जब रिलीज़ किया गया ना तो इनके गले में सैटेलाइट कॉलर डाला गया। आपने जब वीडियो देखा होगा तो उस वीडियो के अंदर देखा होगा चीता के गले में एक कॉलर डला हुआ है। वो सैटेलाइट कॉलर है, उससे हम लोग क्या करेंगे, चीता के मूवमेंट्स को ट्रैक करेंगे, कहाँ कहाँ पर जा रहा है, ये सब चीज़ें यहाँ पर ट्रैक करी जाएंगी। पहले यहाँ पर थोड़े से एरिया में रखा गया चीता को, अब जैसे जैसे यहाँ पर वो फैमिलियर होता चला जाएगा उसको यहाँ पर थोड़ा सा वाइडर एरिया, बड़े एरिया में छोड़ा जाएगा, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। और अगर यहाँ पे इसके मूवमेंट ट्रैक करते रहेंगे, अगर मान लो जिस एरिया में हमने छोड़ा है इस एरिया से काफ़ी दूर चले जाता है चीता, तो उसको वापस से उस एरिया के अंदर लेकर आया जाएगा, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, ठीक है ना, ये बात रखी गई। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जो ये री इंट्रोडक्शन किया गया है एक स्पीशी का, एक नए जानवर को वापस री इंट्रोड्यूस किया गया है, ये बेसिकली यहाँ पर कैसे हेल्प करेगा। देखो चीता को लेकर आना अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बात थी और ये हेल्प करेगा, ये डायरेक्टली यहाँ पर हेल्प करेगा। कैसे कैसे हेल्प करेगा, सबसे पहली बात देखो, ये ना हमारी फॉरेस्ट जो भी एक तरीके से टूरिज़्म उसको इंक्रीज़ करेगा, है ना। जो भी यहाँ पर टूरिज़्म है, लोग जो है अब वो चीता को देखना पसंद करेंगे, उस एरिया में घूमने जाएंगे, तो टूरिज़्म यहाँ पर प्रमोट होता हुआ नज़र आएगा।
दूसरा यहाँ पर इस प्रकार से मदद मिलेगी कि इंडिया जो है ना, इंडिया इकलौती ऐसी कंट्री है जहाँ पर आपको छः की छः बिग कैट स्पीशी अब देखने को मिल जाएंगी। यानी जो भी बिग कैट की स्पीशीज़ आती हैं, जैसे यहाँ पर टाइगर, लेपर्ड, आपको ये सब देखने को मिलेंगे, ये सब कैट की स्पीशीज़ हैं जिसको हम लोग बिग कैट की स्पीशीज़ के नाम से जानते हैं। तो इसमें चीता प्रेजेंट नहीं था, लेकिन अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो चीता है वो भी यहाँ पर आ गया है। तो इंडिया इकलौती कंट्री देखने को मिलेगी जहाँ पर छः के छः बिग कैट की स्पीशीज़ पाई जाती हैं, ठीक है ना, ये बात रखी गई। प्लस यहाँ पर जो ये चीता है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है हमारे एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से भी, ये भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। देन उसके बाद में बोला ये जाता है ये चीता हमारे जो इकोसिस्टम बायोडाइवर्सिटी है उसको भी यहाँ पर बूस्ट करने वाला है। और चीता को वापस से रीइंट्रोड्यूस करना, वापस से लेकर आना अपने आप में यहाँ पर एक चैलेंज था, एक करेज वाली बात थी, एक हिम्मत वाली बात थी जो कि यहाँ पर की गई है। क्योंकि यहाँ पर अभी इसके ऊपर आने वाले टाइम पर और भी जो बातें हैं वो आनी बाकी हैं, वो आगे और भी यहाँ पर रिसर्च करनी बाकी है, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया। अब एट द लास्ट क्वेश्चन ये आता है, will changes in the cheetah prey impact its health and adaptation. यानी कि देखो जो चीता है, अब ये अफ्रीकन चीता तो अफ्रीका के अंदर अलग अलग जानवर है उसको खा रहा था, अब यहाँ पर आया है तो यहाँ पर जो इसका डाइट है वो पूरी तरह से बदल जाएगा। यहाँ पे जो इसका शिकार है वो बदल जाएगा, खाने पीने की दूसरी चीज़ें मिलेंगी। अफ्रीका में दूसरे जानवर इसको मिलते थे खाने के लिए, अब यहाँ पर दूसरे जानवर मिलने वाले हैं। तो क्या ये चीज़ें इसके हेल्थ के ऊपर डायरेक्ट अफेक्ट डाल सकती हैं? तो यहाँ पर ये मेंशन करती हैं ऐसा नहीं होने वाला। देखो जो भी यहाँ पर जो जानवर देखने को मिलेगा, जो भी इसका शिकार देखने को मिलेगा चीता का, वो मतलब मेजोरिटी के अंदर जो डियर होता है, एंटीलोप होता है, वही देखने को मिलेगा, हिरण वगैरह आपको देखने को मिलेगा, उसी को ज़्यादातर चीता खाता है। तो अफ्रीका के अंदर इसी प्रकार के जानवर हुआ करते थे, मतलब हुआ करते हैं, जैसे कि स्प्रिंग बॉक हो गया, गेम्स बॉक हो गया, इम्पाला हो गया, कुडू, एलांड, ये यहाँ पर देखने को मिलते हैं अलग अलग जानवर। तो बोला ये जाता है कि कुनो के अंदर भी यहाँ पर इसी प्रकार के जानवर हैं, सांबर है, ब्लैक बक है, एंटीलोप है, डियर है, ये सफिशिएंट मात्रा में, अच्छे खासे मात्रा में। बस खाली दिक्कत यहाँ पर यह है कि जो डियर्स हैं, जैसे यहाँ पर हिरन हो गए, और वहाँ पे दूसरे जानवर जो अफ्रीका के अंदर देखने को मिलेंगे, तो इनमें थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंज देखने को मिलेगा, जीन का फ़र्क देखने को मिलेगा, बाकी कोई ज़्यादा फ़र्क है नहीं, ठीक है ना। तो इसकी वजह से जो चीता है इसको भरपूर मात्रा में खाना मिलेगा, यहाँ पर भी कोई भी हेल्थ के ऊपर ऐसा इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर इन्होंने मेंशन करी हैं। तो ये जो आर्टिकल है ना, ये आज के टाइम का मोस्ट ट्रेंडिंग और मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। मैं इंतज़ार कर रहा था ऐसे आर्टिकल का। अब यहाँ पर आपको पूरा का पूरा डेटा मिल चुका है। बाकी चीता को लेकर डेटा मैं आपके साथ में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, प्रोवाइड करवा चुका हूँ, एशियाटिक चीता और साथ ही साथ में जो अफ्रीकन चीता है इसके बारे में। आप लोग यहाँ पर एक सवाल का जवाब दो। सवाल का सवाल यह है कि जो आपको एशियाटिक चीता देखने को मिलता है, एशियाटिक चीता आज के टाइम पर सौ से भी कम मात्रा में प्रेजेंट है, और वो चीता कौन से देश में आपको देखने को मिलेंगे? सौ से भी मात्रा में, सौ से भी कम मात्रा में आपको ये चीता देखने को मिलते हैं। और ये जो सारी की सारी पॉपुलेशन है ना, ये सारी संख्या आपको किसी एक देश में देखने को मिलती है, उस देश का नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ।
दूसरा क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर आपको पता होना चाहिए प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। सबसे पहली बात यहाँ पर जो आपको एशियाटिक चीता देखने को मिलता है और दूसरा आपको अफ्रीकन चीता देखने को मिलता है, इनके आईयूसीएन स्टेटस क्या है? अफ्रीकन एशियाटिक चीता का आईयूसीएन स्टेटस क्या है और अफ्रीकन चीता का आईयूसीएन स्टेटस क्या है? फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में इन सभी के आंसर्स लिख देना। चलो आगे आते हैं अगले एडिटोरियल पर। नाउ ये जो पर्टिकुलर एडिटोरियल है ये लिखा गया है, यहाँ पर एक एडवोकेट हैं जो कि प्रैक्टिस कर रहे हैं मद्रास हाई कोर्ट के थ्रू, मद्रास हाई कोर्ट के अंदर में, उनके थ्रू यहाँ पर इस एडिटोरियल को लिखा गया। अब इन्होंने यहाँ पर हिजाब वाले केस को उठाया है। हिजाब केस और एसेंशियल प्रैक्टिस डॉक्ट्रिन क्या है, इन दोनों का कनेक्शन क्या है, उसको यहाँ पर समझाने की कोशिश करी है। एक एक करके सारे पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे। स्क्रीन पर आप लोग बस खाली नीचे देखते हुए चलना, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती हुई चलेंगी। देखो कर्नाटका के अंदर हिजाब को लेकर एक लंबे समय से कंट्रोवर्सी चल रही है, है ना, जो कि कुछ महीने पहले ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई थी। तो वो कंट्रोवर्सी अभी भी आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगी। तो उस कंट्रोवर्सी को लेकर ही यहाँ पर पूरा का पूरा आर्टिकल लिखा गया है। इस वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर नंबर वन और जीएस पेपर नंबर टू से रिलेट कर पाओगे। हमारे सिलेबस के अंदर आपको अलग अलग टॉपिक देखने को मिलेंगे, fundamental rights, judiciary, government policies, intervention, women issues, ये सारे टॉपिक आपको सिलेबस के अंदर प्रेजेंट देखने को मिलेंगे। तो इन टॉपिक से आप लोग लिंक कर पाओगे इस वाले आर्टिकल को। नाउ सबसे पहली चीज़ यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट क्या है, यहाँ पर न्यूज़ क्या है, इसको समझते हैं। मैं आपको बिल्कुल बैकग्राउंड से बताता हूँ, ठीक है ना। अभी न्यूज़ क्या है इसको पूरे बैकग्राउंड के साथ में कनेक्ट करेंगे। पहली चीज़ देखो, होता यह है कि रिसेंटली हाल ही में छः स्टूडेंट्स थे, इनको यहाँ पर कर्नाटका के उडुपी डिस्ट्रिक्ट के अंदर में कॉलेज में एंट्री देने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन छः लोगों ने हिजाब को पहन रखा था। हिजाब जिससे यहाँ पर सर वगैरह कवर किया जाता है, आपको पता होगा जो मुस्लिम वेमेन है वो यहाँ पर इसको पहनती हैं। तो इस हिजाब को पहन रखा था, हिजाब पहनकर यहाँ पर कॉलेज में एंट्री ले रही थी, लेकिन इनको कॉलेज से बैन कर दिया गया कि आप हिजाब नहीं पहन सकती कॉलेज के अंदर में, ठीक है ना। वो चीज़ यहाँ पर उठाई गई मुद्दा। तो इस चीज़ को लेकर काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुआ। इनका कहना यह है कि देखो यहाँ पर हमारे पास में फंडामेंटल राइट्स हैं, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, बहुत सारे आपको राइट्स देखने को मिलेंगे, तो हमें यहाँ पर हिजाब पहनने की इजाज़त दी जाए। यह मुद्दा कोर्ट में भी पहुँचता है। कोर्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि मना कर देता है इस चीज़ को पहनने से, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। नाउ अब वापस से इस मुद्दे को सुप्रीम कोर्ट में उठा दिया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो दो जज की बेंच है ना, वो करंट टाइम पर इस पर्टिकुलर केस को देख रही है, जिस वजह से यहाँ पर इस आर्टिकल को वापस से लिखा गया। अब यहाँ पर होता यह है कि जिन भी जो छः स्टूडेंट्स थे जिनको बैन किया गया था कि आप हिजाब पहन के एंट्री नहीं ले सकती कॉलेज के अंदर में, उन्होंने मेंशन भी किया कि देखो हमारे पास में बहुत सारे राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, तो यहाँ पे राइट टू वियर अ हिजाब ये बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्टेड है, क्योंकि हम लोग अपने रिलीजन को परफॉर्म कर सकते हैं, तो ये हमारे रिलीजन का हिस्सा है हिजाब को पहनना, तो ये संवैधानिक यहाँ पर आप कह सकते हो इसको प्रोटेक्शन मिला हुआ है, तो हमें हिजाब पहनने की इजाज़त मिलनी चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पर ये जो आर्गूमेंट है वो स्टार्ट होता है। अब यहाँ पर बात ये की जाती है how is religious freedom protected under constitution. पहली चीज़ जो यहाँ पर मेंशन की गई है, जो रिलीजियस फ्रीडम है वो हमारे संविधान में कहाँ पर प्रोटेक्टेड बताया गया है, कहाँ पर हमारे संविधान में मेंशन किया गया है। देखो पहली चीज़ जो आर्टिकल 25 क्लॉज 1 देखने को मिलेगा, हमारे संविधान का आर्टिकल 25 क्लॉज 1 जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वो क्या बात करता है, वो बात करता है फ्रीडम ऑफ कंसाइंस की, right freely to profess, practice and propagate religion. आप अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करने के लिए, परफॉर्म करने के लिए बिल्कुल फ्री हो, आप आराम से अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकते हो, उसका प्रसार कर सकते हो, आगे यहाँ पर उसको बढ़ावा दे सकते हो, उसके बारे में लोगों को बता सकते हो, तो ये प्रसार भी यहाँ पर किया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये सब रिलीजन को परफॉर्म करने की सारी की सारी जो यहाँ पर राइट्स हैं, सारे सारे हक आपको यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन देता है आर्टिकल 25 के तहत, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। तो संविधान के अंदर क्या बात की गई है एग्जैक्टली आपको यहाँ पर यह बात ध्यान में रखनी है। हालांकि आपको पता होगा जो भी ये फंडामेंटल राइट्स हैं आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक ये यहाँ पर दिए जाते हैं, लेकिन आपको पता होगा कि अगर कोई भी काम ऐसा है जो कि पब्लिक ऑर्डर को डिस्प्यूट, पब्लिक ऑर्डर को डिसरप्ट कर रहा है, ठीक है ना, मोरालिटी को यहाँ पर मोरालिटी के अगेंस्ट में चले जा रहा है, तो वहाँ पर जो स्टेट है, जो राज्य सरकार है, वो क्या करती है, वो यहाँ पर मतलब खासकर जो हमारी गवर्नमेंट है खासकर, वो यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, ठीक है ना, इन चीज़ के ऊपर, इन राइट्स के ऊपर जो भी आपको राइट्स मिले हैं उन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर एक रोक भी लगाई जा सकती है। बाकी मैंने आपको रिलीजन के बारे में बता दिया है कि आपके पास में right to practice, right to propagate देखने को मिलता है, आप अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकते हो, आप अपने रिलीजन का प्रसार कर सकते हो, वो सारी बातें मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताई हैं। लेकिन अब बात यहाँ पर आती है एसेंशियल प्रैक्टिस के बारे में। एसेंशियल प्रैक्टिस का क्या है मुद्दा? सबसे पहली बात यहाँ पर आपको जानना है ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस टेस्ट आखिरकार क्या है। बहुत सालों से हम लोग देख पाते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस प्रकार के मुद्दे आते रहे हैं रिलीजियस प्रैक्टिस को लेकर, ठीक है ना। एक सेकेंड रुक जाओ यार, वीडियो पता है कैंसिल हो गया वो, अब मुझे ये वापस से वीडियो वहाँ से रिकॉर्ड करके उसमें मर्ज करना पड़ेगा, वो वीडियो वहीं पे रुक गया। तो ये एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस आखिरकार क्या है? देखो एक केस भी होता है 1954 के अंदर, सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर एक केस को देखता है, शिरूर मठ केस। वहाँ पर मेंशन भी किया जाता है कि जो ये रिलीजन टर्म है ना, ये सारे रिचुअल प्रैक्टिसेस को कवर करता है, जो भी यहाँ पर रिलीजन के अंदर है वो सारी चीज़ें आती हैं। लेकिन जो भी रिलीजन के अंडर में है, ध्यान रखना, जो भी आपके रिलीजन के अंदर मेंशन किया गया है, वो बेसिकली यहाँ पर एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस टेस्ट के अंदर में आएगा। जो भी रिलीजन के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो भी बहुत ज़्यादा एसेंशियल है, हर जगह पर जिसके बारे में चर्चा की गई है, उस चीज़ को यहाँ पर प्रोटेक्शन दी जाएगी, ऐसा यहाँ पर बोला गया। यानी कि जो भी एसेंशियल चीज़ें हैं उस चीज़ को यहाँ पर प्रैक्टिस दी जाएगी, ये मेंशन किया जाता है। और आप देखोगे इस प्रकार के केसेस बहुत सारे आते रहे हैं। साल 2004 का जो केस देखोगे वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट एक केस को देखता है, Anand Marga sect had no fundamental right to perform Tandav dance in public street. एक केस आता है जहाँ पर, और उस केस के अंदर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट मेंशन भी करता है कि देखो तो तांडव डांस है ना, उसको आप पब्लिक स्ट्रीट के अंदर पब्लिकली यहाँ पर परफॉर्म नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, है ना। वो आप कह सकते हो आपके रिलीजन के अंदर बहुत आवश्यक नहीं है, एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, इसकी चक्कर में आप तांडव डांस को पब्लिक स्ट्रीट में परफॉर्म नहीं करोगे। तो ये बात आपको समझ में आ रही होगी। और इसी प्रकार से साल 2016 के अंदर एक और केस आता है जहाँ पर क्या होता है कि जो इंडियन एयरफोर्स है ना, वो यहाँ पर एक मुस्लिम एयरमैन को डिस्चार्ज कर देता है। क्यों डिस्चार्ज कर देता है? क्योंकि यहाँ पर उस मुस्लिम मैन ने अपनी बड़ी बड़ी बियर्ड यानी जो दाढ़ी है उसको ग्रो कर रखा था, दाढ़ी को रख रखा था। और हमारी जो आर्म्ड फोर्स रेगुलेशन 1964 है ना, इसके अकॉर्डिंग बात करें तो आर्म्ड फोर्सेस के अंदर मेंशन किया गया है कि आप अपने जो हेयर है, जो ग्रो हेयर की ग्रोथ है ना, उसको आप लोग रोकोगे, ठीक है ना। जो एक तरीके से बियर्ड वगैरह वो नहीं रख सकते आप, बाल को काट के रखोगे, जो फेस है वो बिल्कुल शेप क्लीन होना चाहिए, ये यहाँ पर बोला गया। तो ये चीज़ के ऊपर रोक लगाई गई थी कि भाई आप बियर्ड वगैरह नहीं रखोगे। और साथ ही साथ में कोर्ट ने जब इस मुद्दे को देखा तो कोर्ट ने यहाँ पर बोला भी कि देखो जो ये बियर्ड है ना, was not an essential part of Islam Islamic practices. जो बियर्ड है वो इस्लामिक प्रैक्टिसेस का एसेंशियल पार्ट नहीं है, एक आवश्यक हिस्सा, महत्वपूर्ण हिस्सा नहीं है। दैट इज़ वाई यहाँ पर क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट का जो सपोर्ट है वो इस पर्टिकुलर केस में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर इस इंसान को डिस्चार्ज कर दिया गया, ये इंसान को यहाँ पर जो बियर्ड रखने को मना कर दिया गया था, एक एक तरीके से जो फेस है उसको क्लीन शेप में यहाँ पर रखने को बोला गया था, ठीक है ना। तो आप लोग इस बात को समझ गए होंगे कि जो एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है सिर्फ उसी चीज़ को यहाँ पर प्रोटेक्शन दी जाएगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो इस चीज़ को लेकर भी यहाँ पर आप लोग देखोगे ना तो एक कंट्रोवर्सी छिड़ी हुई है हिजाब को लेकर। हिजाब को लेकर भी यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर नहीं है। यहाँ पे कुछ लोग मेंशन करते हैं एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, दूसरे लोग यहाँ पर मेंशन करते हैं, यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो भी लोगों का कहना है कि ये एक एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस है तो यहाँ पर इसको सपोर्ट करना चाहिए, है ना। ये जो एक तरीके से हिजाब है इसको अलाउ करना चाहिए, तो एक इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्रैक्टिस है ये, ऐसा यहाँ पर बोला गया।
और यहाँ पर कर्नाटका हाई कोर्ट ने इस चीज़ का इस चीज़ की सुनवाई भी करी थी। कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पर बोल भी दिया था कि जो ये हिजाब का यूज़ है ना, हिजाब का use is not essential to the practice of Islam. That is why यहाँ पर जो आपको फ्री फ्रीडम मिलता है रिलीजन को लेकर ना, तो यहाँ पर आप उसको पूरी तरह से ध्यान में रखो, उसको वॉलेट मत करो, ठीक है ना। तो कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर पहले से यहाँ पर एक सुनवाई कर दी थी कि यहाँ पर जो हिजाब है वो इस इस्लाम का प्रैक्टिस का कोई भी एसेंशियल पार्ट नहीं है, इस वजह से यहाँ पे हम लोग इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर सकते और हिजाब को अलाउ नहीं कर सकते। हालांकि ये केस वापस से अभी कोर्ट के अंदर है, कोर्ट के अंदर इस केस को देखा जा रहा है, तो उस चीज़ को यहाँ पर आगे यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। बाकी आप लोग ज़रूर से ध्यान रखना एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस क्या है और ये कंट्रोवर्सी क्या है इसके बारे में, ठीक है ना। चलो अब हम लोग आते हैं अगले आर्टिकल पर। देखो ये जो अगला एडिटोरियल है ना, इसको हम लोगों ने फ्रंट पेज पर ही डिस्कस कर लिया है। फ्रंट पेज पर डिस्कस करने का मतलब यह है, वही डेथ पेनल्टी को लेकर एक ये आर्टिकल है कि अभी डेथ पेनल्टी को लेकर यहाँ पर क्या क्या बातें रखी गई हैं सुप्रीम कोर्ट के थ्रू, तो वही चीज़ मेंशन की जा रही है। क्लियर हो गया। तो आज का Editorial Discussion बस इतना ही था। बाकी आप लोग देखोगे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट आज का बेकार सा आया है, मतलब काम का नहीं है हमारे, तो यहाँ पर इसको स्किप कर सकते हो। बाकी यहाँ पर अगर आपको इसको पढ़ना भी है ना, तो मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो अपलोड कर रखा है। आप लोग यहाँ पर यूट्यूब पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Nordic country by Deepak Yadav या Scandinavian country by Deepak Yadav, आपको वह पूरा का पूरा वीडियो मिलेगा। कुछ कुछ मिनटों का वीडियो है वो, उस वीडियो के अंदर आप लोग यहाँ पे आराम से सारी चीज़ें क्लियर कर पाओगे, ठीक है ना। तो ये आज का एडिटोरियल के अंदर ये सारी चीज़ें थी। Then अब आते हैं हम लोग बिजनेस पेज पर। बिजनेस पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। अब इस छोटे से आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है कि जो हमारी ऑयल मिनिस्ट्री है ना, ऑयल मिनिस्ट्री ने मांग करी है विंडफॉल टैक्स को रिव्यू करने की, कि भैया जो विंडफॉल टैक्स सरकार ने लगा है, लगाया है इसको एक बार रिव्यू किया जाए। और यहाँ पर ये ऑयल मिनिस्ट्री मांग करती है कि भैया कुछ ऐसे भी फील्ड है जहाँ पर इस विंडफॉल टैक्स को लेकर छूट दी जाए, ठीक है ना। तो ये भी यहाँ पर बात बोली जा रही है। बोला यह जा रहा है जो ये विंडफॉल टैक्स है ना, ये कहीं ना कहीं कंपनीज़ के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। ये जो एडिशनल टैक्स लगाया गया है ना, इससे यहाँ पर जो कंपनीज़ है, जो फर्म्स हैं, उनको कमाई कम हो रही है और उनको टैक्स ज़्यादा दे, देना पड़ रहा है, यानी उनका खर्चा कम हो रहा है, कमाई कम हो रही है। ये बात यहाँ पे रखी गई है। तो ऑयल मिनिस्ट्री ने इसी चीज़ के ऊपर यहाँ पर एक रिव्यू मांगा कि भैया विंडफॉल टैक्स को एक बार वापस से रिव्यू कर लिया जाए, ठीक है ना। इस चीज़ की यहाँ पे मांग की जा रही है। नाउ फाइनली क्वेश्चन यही आता है कि सर ये विंडफॉल टैक्स आखिरकार होता है क्या? विंडफॉल टैक्स नाम क्या है? विंड, ये हवा से संबंधित है, यहाँ पे हवा का कोई ऐसा लेना देना है नहीं, लेकिन फिर भी क्या है मैं आपको समझाता हूँ। देखो बोला ये जाता है कि जब भी कोई कंपनी को बेनिफिट होता है लेकिन वो उस बेनिफिट की हकदार नहीं है, तो आप कहोगे ये क्या मतलब हो गया, मैं आपको समझाता हूँ। अभी आपने देखा रिसेंटली रशिया यूक्रेन का युद्ध हुआ। रशिया यूक्रेन के युद्ध के बाद में देखा ये गया कि लगातार जो ऑयल के प्राइसेस है वो लगातार बढ़ते हुए चले गए इंटरनेशनल मार्केट में।
इंडिया के अंदर में भी बहुत सारी ऑयल की कंपनीज़ हैं जो कि क्या करती हैं, कच्चे तेल को रिफाइन कर कर पेट्रोल बनाती हैं, पेट्रोल के साथ साथ डीजल बनाती हैं, और इस चीज़ को हम लोग यूज़ करने के साथ साथ एक्सपोर्ट भी करते हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को अपने यहाँ पर यूज़ करने के साथ साथ हम लोग काफ़ी सारा एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो इंटरनेशनल लेवल पर ऑलरेडी जो जो तेल है इसके दाम बहुत ज़्यादा स्तर पर थे, और यहाँ पे क्या किया, जो हमारी डोमेस्टिक कंपनीज़ थी, हमारे कंट्री की कंपनीज़, खुद की कंपनीज़ थी जो कि यहाँ पर हमारे यहाँ से पेट्रोल का प्रोडक्शन कर रही थी, उन्होंने यहाँ पे एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया और एक्सपोर्ट किया तो उससे क्या हुआ, उनको फ़ायदा बहुत ज़्यादा हुआ, क्योंकि ऑलरेडी इंटरनेशनल मार्केट में दाम बहुत ज़्यादा थे तो उनको एक अच्छा पैसा मिल रहा था। बहुत सारी रिपोर्ट ये आती हैं कि इनको 600 गुना ज़्यादा फ़ायदा हुआ है, करोड़ों में पैसा कमाया, हज़ारों करोड़ों में यहाँ पर पैसा कमाया गया है इन ऑयल कंपनीज़ के थ्रू। तो ये जो अलग से जो एक तरीके से आप कह सकते हो जो सुपर रिच वाला ये कॉन्सेप्ट है ना, कि खूब सारा पैसा यहाँ पर कमाया गया, तो उसी चीज़ के ऊपर यानी कि जो भी यहाँ पर फाइनेंशियल गेन हुआ है ना इनको, उसी के ऊपर ये विंडफॉल टैक्स लगाया जाता है। यानी कि जो भी इनको प्रॉफिट हुआ है, एक्स्ट्रा प्रॉफिट जिसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, क्योंकि अगर वो युद्ध ना होता, इंटरनेशनल मार्केट में वो दाम ना बढ़ रहा होता, तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो कि नॉर्मल दाम में इनको बेचना पड़ता। लेकिन अभी इस चीज़ से इनको फ़ायदा बहुत हुआ। अब ये फ़ायदा हुआ, इसको हम लोग विंडफॉल प्रॉफिट बोलते हैं, और इसी विंडफॉल प्रॉफिट के ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है ना, उसको बोला जाता है विंडफॉल टैक्स, ठीक है ना। तो सरकार यहाँ पर क्या करती है, एक वन टाइम टैक्स लगाती है, किस चीज़ के ऊपर, इसी खतरनाक वाले प्रॉफिट के ऊपर, और इसी प्रॉफिट के ऊपर जो यहाँ पर टैक्स लगता है इसको विंडफॉल टैक्स के नाम से जाना जाता है। तो बोला यह गया कि देखो जो एनर्जी कंपनीज़ हैं वो लगातार फ़ायदा कमा रही थी, उनको प्रॉफिट हो रहा था, उन्होंने कोई अपने अंदर इंप्रूवमेंट तो किया नहीं, कोई भी प्रोसेस के अंदर इंप्रूवमेंट नहीं किया, कुछ भी यहाँ पर आप कह सकते हो उनका कोई कॉस्ट नहीं लगा, बस खाली इनके पास में पैसा आना स्टार्ट हो गया और पैसा काफ़ी सारा आ चुका था। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ, इसके ऊपर टैक्स लगा दिया गया जिसको विंडफॉल टैक्स के नाम से जाना गया। और यहाँ पे बोला ही जाता है ये जो विंडफॉल टैक्स है ना, ये सरकार के फाइनेंस को बूस्ट करेगा, सरकार के पास में और पैसा आएगा और सरकार उस पैसे से जो वल्नरेबल सेक्शंस है उनको प्रोटेक्शन दे पाएगी, ठीक है ना। सरकार यहाँ पर वल्नरेबल सेक्शंस के लिए काम कर पाएगी, वीकर सेक्शंस के लिए काम कर पाएगी, वो बात यहाँ पर रखी जाती है। तो काफ़ी लोग परेशान थे विंडफॉल टैक्स कवर नहीं किया, इतना सा कॉन्सेप्ट था विंडफॉल टैक्स का, ठीक है ना। तो I hope आपको समझ में आ चुका है विंडफॉल टैक्स क्या है। इस चीज़ को लेकर जो प्रॉपर नोट्स हैं वो भी आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। अब उसके बाद हम लोग आते हैं, देखो वर्ल्ड सेक्शन पर कुछ भी डिस्कस करने लायक नहीं था। इंडिया इजिप्ट के रिलेशंस मैंने आपके साथ में डिस्कस कर लिए हैं, जो रेलिवेंट चीज़ें हैं, जो काम की चीज़ें हैं, वो सब हमने कवर कर लिया है। बाकी एक स्पोर्ट्स को लेकर आर्टिकल है वो आपके लिए रेलिवेंट नहीं है, तो आपको यहाँ पर स्किप करना है। आज के इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज को देखते हैं। आज का पहला वोकैब क्या है, पहला वोकैब आता है ब्रूटैलिटी।
ठीक है ना। तो ब्रूटैलिटी का मतलब क्या होता है? निर्दयता या सैवेजरी। देन उसके बाद आता है इंकर, इंकर मतलब अपने ऊपर लेना या सफ़र। तीसरा आता है हॉस्टिलिटी, हॉस्टिलिटी मतलब शत्रुता या एंटेगोनिज्म। देन उसके बाद आता है कॉन्स्टर्नेशन, कॉन्स्टर्नेशन मतलब बेचैनी या डिसमे। देन अप्रहेंशन, अप्रहेंशन मतलब शंका या एनजाइटी, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर आज के वोकेबलरीज देखने को मिलेंगे जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हो अपने डेली बेसिस पर, ठीक है ना। आज भले आर्टिकल कम थे लेकिन जो भी थे वो सब डिस्कस किए गए। हाँ, मैं आपको ये बता रहा था कि The Hindu ने अपना पूरा पैटर्न चेंज कर दिया है। देखोगे तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो चीज़ें ये बदल दी गई हैं। उसके बाद एडिटोरियल सेक्शन के अंदर पैटर्न चेंज कर दिया गया है। पहले कुछ इस प्रकार से पेपर आया करता था, लेकिन अब यहाँ पर लीड स्टोरीज़ को ऐड किया जाएगा, प्लस यहाँ पर कुछ छोटी छोटी स्टोरीज़ को ऐड किया जाएगा। तो इस प्रकार से रेगुलर पेपर देखने को मिलेगा। बाकी संडे का पेपर कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा, है ना। एडिटोरियल सेक्शन कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा, ठीक है ना। एडिटोरियल सेक्शन में बीच में गैप भी छोड़ा गया है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो ये बात यहाँ पर The Hindu खुद एक्सप्लेन करता है। इनफैक्ट इन्होंने एक्सप्लेन किया जो The Hindu newspaper है वो 1889 में कुछ इस प्रकार से देखने को मिला करता था, 1889 में। फिर उसके बाद में यहाँ पर देखोगे 1999 में यहाँ पर इस प्रकार से ये हिंदू न्यूज़पेपर आने लगा। देन उसके बाद में 1995 में, सॉरी 1905 में इस प्रकार से देखने को मिला था। फिर उसके बाद में 1923 में इस प्रकार से, 1963 में यहाँ पर इस प्रकार से हो गया था। देन उसके बाद में यहाँ पर 2005 के आसपास आप देखोगे तो यहाँ पर The Hindu का जो ऊपर The Hindu लिखा हुआ है वो ब्लू कलर का देखने को मिला करता था। देन उसके बाद में यहाँ पर अब कुछ इस प्रकार से ये न्यूज़पेपर आया करता था जो कि हम लोग डिस्कस किया करते थे, लेकिन अब पैटर्न चेंज हो चुका है और वो अब इस प्रकार से यहाँ पर आया करेगा जैसा आज का पैटर्न आप लोगों ने देखा। क्लियर हो गया। अब फटाफट हम लोग क्या करेंगे, अपने वोकेबलरीज को, सॉरी वोकेबलरीज को देख चुके हैं, प्रीलिम्स के क्वेश्चन के आंसर को देखेंगे। तो 2018 का क्वेश्चन था, international labour organisation convention 138 and 182 किस चीज़ से रिलेटेड है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको ए देखने को मिलेगा, चाइल्ड लेबर, ठीक है ना। तो 2017 में union cabinet government of India ने अप्रूव किया था मिनिमम एज कन्वेंशन को रेटिफिकेशन के लिए। और यहाँ पर आप लोग कह सकते हो बात एग्जैक्टली बात की जाती है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की। तो जो आईएलओ है ना, आईएलओ का कन्वेंशन 138 और 182 ये दोनों के ही दोनों रिलेटेड हैं चाइल्ड लेबर से। चाइल्ड लेबर से संबंधित आपको ये देखने को मिलेंगे। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने इस लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and.